हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज है 8 अक्टूबर और आज है वायुसेना दिवस। जी हाँ, Air Force Day. तो देखिए, 90th anniversary है भारतीय वायुसेना की, जिस उपलक्ष्य में देखिए भारतीय वायुसेना के लिए एक न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म जो है वो अनवील किया गया है और जो वायुसेना अध्यक्ष हैं उन्होंने इसको अनवील किया है। तो देखिए कैसी ये ड्रेस है और क्या है इसका मकसद, ये सारी बातें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो देखिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Air Force Day marks the official induction of IAF as a supporting force to the United Kingdom's Royal Air Force in 1932। यानी अगर हम बात करें तो 1932 में, ये बात है आज़ादी से पहले की, तब Royal Air Force जो थी यूनाइटेड किंगडम की, उसको सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर Royal Indian Air Force की स्थापना की जाती है 1932 में 8 अक्टूबर को। जी हाँ, तब से लेके हर साल 8 अक्टूबर को जो Air Force Day है वो सेलिब्रेशन किया जाता है और उसके साथ iaf के चीफ और जो senior officers होते हैं वो उसमें उपस्थित रहते हैं। जैसा हम सभी को पता है कि iaf जो है विश्व की चौथी सबसे बड़ी operational Air Force है। और जब हम देखिए आज़ाद होते हैं, उसके बाद हम संविधान बनता है हमारा और हम republic बन जाते हैं 1950 में, तब देखिए उन्नीस सौ जो पचास में ये Royal वर्ड जो है हटा दिया जाता है और 1950 से लेके हम Indian Air Force या भारतीय वायुसेना के नाम से जाने जाते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि 90th anniversary celebration है, उसमें अनवील्ड किया गया है न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म को। Air Chief Marshal V R Chaudhari revealed the first look of the uniform, digitally camouflaged uniform for the air forces ground personnel. यानी जो भी ग्राउंड ड्यूटीज़ हैं उस टाइम पे जो ड्रेस पहनी जाती है उसको आप कह सकते हैं कि जंगल ड्रेस भी बोलते हैं और कई जगह आप उसको कह सकते हैं कॉम्बैट यूनिफॉर्म बोला जाता है। तो देखिए ये उसका लुक है, देखिए आप उसके शूज़ देख सकते हैं, जो कैप है, जो आपकी पूरी ड्रेस है, कलर उसका, जो फैब्रिक है, देखिए पूरा का पूरा चेंज किया गया है। आप सभी को पता होगा, मैंने वीडियो भी बनाया है कि अभी रिसेंटली ही इस साल के स्टार्ट में जो भारतीय सेना है, indianarmy, उनका जो डे था वो 15 जनवरी था। उस दिन आर्मी ने भी अपनी जो न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म थी उसको रिवील किया था और उसके बाद में देखिए 8 अक्टूबर को यहाँ पर Air Force ने भी अपनी न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म को रिवील किया है। आप देख सकते हैं ये बाकायदा ड्रेस है, पूरा जो फैब्रिक है, जो कलर है और जो देखिए शूज़ हैं, देखने से भी लुक बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी प्यारा लुक है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। देखिए अब बात करते हैं features of the new uniform. ये जो न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म है इसको डिजाइन किया गया है NIFT, National Institute of Fashion technology द्वारा।
The colors and shades of the new uniform are little different. इनसे क्या है, ये मोर conductive बनाते हैं, जो एनवायरनमेंट है, वर्किंग Air Force का वर्किंग एनवायरनमेंट है, उसके हिसाब से ये ज़्यादा सहज हैं और यहाँ पर काफ़ी अच्छे बेनिफिट दे सकते हैं। This uniform has a different breathable light weight fabric and design that increase comfort. जो इसको पहनेगा उनका जो कंफर्ट लेवल है वो थोड़ा सा बेटर होगा एंड उनकी जिस जो पर्सनल्स हैं उनकी एफिशिएंसी में भी इजाफा देखने को मिलेगा। The Air Force new combat uniform is believed to borrow features that were unveiled earlier this year by the army when it too adopted a new digital camouflage combat uniform. जैसा मैंने आपको बताया कि 15 जनवरी को ही इसी साल 2022 में आर्मी ने भी अपनी न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म जो है वो अनवील्ड की थी। तो देखिए उसी से मिलता जुलता पूरा का पूरा आप देख सकते हैं, ये पैटर्न आप देख सकते हैं। Most militaries across the world have switched to disruptive digital pattern in camouflage uniform. अगर आप विदेश में भी यूनिफॉर्म देखें, कॉम्बैट जो यूनिफॉर्म है उसमें आप देखेंगे कि जो, जो पैटर्न्स है वो कुछ इस टाइप का ही पैटर्न है। इस पैटर्न की खासियत क्या है, जो डिजिटल पैटर्न है इज ऑल टेरेन फ्रेंडली। आप किसी भी टेरेन में जा सकते हैं, आप देखेंगे कहीं पहाड़ी पे हैं, कहीं प्लेन में हैं, कहीं फ्लड वाले इलाके में हैं, कहीं रेगिस्तान में, तो सब चीज़ देखते हुए देख सकते हैं ऑल टेरेन फ्रेंडली है। Giving personnel the flexibility to move from say desert, woodland, mountains and urban landscape, यानी जहां भी कंडीशन में आप जाएंगे, जो भी टेरेन्स होंगी उनमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी यहां पर देखने को मिलेगी। The ergonomic fitting is feature that allows both male and female ground duty personnel to maximize their operational capabilities. यानी जो ये है इसको मेल और फीमेल दोनों ही यहाँ पर ड्यूटी पर्सनल्स पहन सकते हैं। The new uniform are for all terrains and all seasons, allowing manufacturers to cut cost by mass production the new fatigues. जब हम ये ड्रेस एक कह सकते हैं कि कोई मैन्युफैक्चरर है वो इतनी सारी एक बहुत सारी जो कह सकते हैं मास में बनाएगा, तो इससे क्या होगा, जो कॉस्ट है वो कट हो जाएगा। अब हालांकि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और क्या रिक्वायरमेंट थी मेंटेन एक्सक्लूसिविटी के लिए। देखिए आजकल के टाइम में काफ़ी बार देखा गया है कि जो मिलिट्री यूनिफॉर्म है उसका मिसयूज़ काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। कहीं कहीं जब ये गतिविधियां देखी जाती हैं, जो कुछ इस टाइप की आतंकवादी गतिविधियां भी देखी जाती हैं दो में, तो लोग जो है इसका इस्तेमाल करना, क्योंकि ये आसानी से शॉप्स वगैरह पे मार्केट में मिल जाता है। तो many civilians and personnel from other paramilitary forces and police are often found wearing camouflage prints. The uncontrolled Proliferation can cause security risks since anyone can get their hands on one. तो ये रीजन था कि इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। Shops in army cantonments and military stations are now being urged to store only the authorise variants, कि जो आप ऑथराइज वेरिएंट्स है वही आप अपने कैंटोनमेंट्स में या मिलिट्री स्टेशंस में आप इनको स्टोर करके रखिए। Now all three forms of Indian कह सकते हैं military, army, air force, navy have the digital camouflage pattern which allows them to claim intellectual property rights ipr on the fabric and design. देखिए जो ipr है यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, वो फैब्रिक और डिजाइन पर यहाँ पर आर्मी, Air Force, नेवी ले लेंगी। उससे क्या होगा कि देखिए अगर आप कोई भी उसको यहाँ रखते हैं अनऑथराइज शॉपकीपर इसको बेचता हुआ पाया जाएगा, वो पहने हुआ पाएगा, तो उसके ऊपर लीगल एक्शन यहाँ पर लिया जा सकता है, यानी जो इसके अधिकार हैं वो यहाँ पर आर्मी के पास चले जाएंगे। तो देखिए ये थी जानकारी। फिर दोबारा से एक बार मैं आपको बोलता हूँ कि भारतीय वायुसेना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।